Hello and welcome back to the channel guys. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के 6th foreign player के बारे में, और उसके अलावा भी आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलियन लेजेंड और एशियन आइकॉन जेमी मैकलारेन के बारे में भी। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के 6th foreign player के बारे में। तो दोस्तों अभी फिलहाल नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के आने वाले नेक्स्ट सीजन के लिए 5 फॉरेन प्लेयर तो कंफर्म हो चुके हैं। मिचेल जुबैको जो कि एक सेंटर बैक के खिलाड़ी है, स्पेन से बिलोंग करते हैं, और उसके बाद है हमजा रिग्रागी जो कि मोरक्को से आते हैं, सेंटर बैक के साथ साथ डिफेंसिव मिडफील्ड में भी खेल सकते हैं। और तीसरे खिलाड़ी है, ये भी मोरक्को से है, मोहम्मद अली बिमैमर जो कि एक प्रॉपर CDM है। और उसके बाद चौथे फॉरेन प्लेयर है नेस्टर अल्बियाक जो कि स्पेन से आते हैं और सेंट्रल फॉरवर्ड के साथ साथ अटैकिंग मिडफील्ड में भी खेल सकते हैं। और उसके बाद है पांचवा फॉरेन प्लेयर जो कि एक स्ट्राइकर है, स्पेन से आते हैं, इनका नाम है गुलिर्मो फर्नांडिस। तो दोस्तों अभी फ़िलहाल अगर देखा जाए तो 5 फॉरेन प्लेयर कंफर्म है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के इस स्क्वाड में, लेकिन इन पांचों में से कोई भी एशियन कोटा फॉरेन प्लेयर नहीं है। यानी कि जो भी 6th foreign player आएगा नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के टीम में वो एक एशियन कोटा फॉरेन प्लेयर ही होगा। तो काफ़ी जगहों से ये एक र्यूमर निकल के आ रहा है कि जॉनी काउको कंफर्म हो चुके हैं नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के स्क्वाड में। तो जॉनी काउको तो यूरोपियन है, फिनलैंड से आते हैं, तो आखिर वो एक एशियन कोटा फॉरेन प्लेयर कैसे हो सकते हैं? तो जॉनी काउको का ये र्यूमर काफ़ी ज़्यादा वाइल्ड र्यूमर है और ट्रांसफ़र मार्केट में भी यही दिखा रहा है। तो जॉनी काउको अगर 6 फॉरेन प्लेयर के रूप में आते हैं तो आखिर एशियन कोटा फॉरेन प्लेयर कब आएगा और किसके जगह में आएगा? 5 तो ऑलरेडी कंफर्म हो चुके हैं। जॉनी काउको अगर आते हैं तो ये एक यूरोपियन प्लेयर है, तो सातवां फॉरेन प्लेयर क्या north east united FC Asian quota foreign player को साइन करेगी? ये एक बहुत ही बड़ा सवाल है, मुझे ऐसा लगता नहीं है। तो ट्रांसफ़र मार्केट में जो दिखा रहा है और ट्रांसफ़र मार्केट जो कह रहा है, I think वो कहीं ना कहीं गलत है। और आज से कुछ दिनों पहले ही मैंने आप सभी को ये खबर दे दिया था कि काफ़ी अच्छे सोर्सेज से ये खबर आ रहा है कि 6th foreign player का साइनिंग कंप्लीट हो चुका है, बस ऑफिशियल अनाउंसमेंट आना बाकी है। तो जॉनी काउको मेरे हिसाब से नहीं होने वाले, क्योंकि जॉनी काउको एक यूरोपियन प्लेयर है और नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के टीम में आने वाला जो 6th foreign player होगा वो एक एशियन कोटा फॉरेन प्लेयर ही होगा। और मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर कोई सेंट्रल मिडफील्डर होगा या फिर कोई स्ट्राइकर हो सकता है। तो जैसे ही कुछ खबर आता है मैं आप सभी से ज़रूर डिटेल्स में शेयर कर दूंगा। और उसके बाद बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलियन लेजेंड और एशियन आइकॉन जेमी मैकलारेन के बारे में। तो दोस्तों बहुत ही बड़ा साइनिंग हो चुका है इंडियन सुपर लीग के एक बहुत ही बड़े क्लब के तरफ से, जिसका नाम है मोहन बगान सुपर जायंट। तो जेमी मैकलारेन एक ऑस्ट्रेलियन लेजेंड है और इनका साइन करना, इंडिया में आना इंडियन फुटबॉल के लिए काफ़ी बड़ी बात है और इससे इंडियन फुटबॉल को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा, इंडियन सुपर लीग को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि एक ग्लोबल स्टार यहाँ पर इंडियन सुपर लीग में खेलेंगे और इनका मार्केट वैल्यू है लगभग 12 करोड़। तो सबसे महंगे प्लेयर हो चुके हैं मोहन बागान सुपर जायंट के अलावा भी पूरे इंडियन सुपर लीग में, पूरे इंडियन फुटबॉल में। तो जेमी मैकलेरन का सीज़न कैसा रहता है और ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। और उसके अलावा अगर हम देखें तो मोहन बागान सुपर जायंट का स्क्वाड सुपर सुपर धमाका हो चुका है। तो चलो दोस्तों, फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलो दोस्तों, अब मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।